नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को सेट किया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो लाइव मार्केट चल रहा है उसमें जिस तरीके की मूवमेंट हम देख रहे हैं, उन्हें देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है। हम, हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या फिर वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले, और कौन से ऐसे लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे जो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन लेवल हमें शो कर रहे हैं, कौन सा सेलिंग का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। इन सब चीज़ों को आइए डिस्कस करते हैं Natural Gas पर पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ। देखिए दोस्तों, यहाँ हमने कल देखा मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग के साथ शुरुआत करी थी और इसमें एक प्राइस मैंने आपको बताया था दो सौ चार रुपये तीस पैसे, आई थिंक ऐसा ही कुछ मैंने बताया था कि उसके ऊपर अगर मार्केट आता है तो इसमें कुछ स्ट्रेंथ बन सकती है, पर वो प्राइस ब्रेक नहीं हुआ, उसके नीचे ही बना रहा। यहाँ पर इसने लो लगाया 197.60 का, तो बहुत ही आ, मतलब मूवमेंट कोई ज़्यादा नहीं थी, पर आप अगर परसेंटेज वाइज देखें तो Natural Gas में रोज़ हमें काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखने को मिलती है अगर हम परसेंटेज टर्म्स में बात करें। पर वैसे मार्केट में कुछ आ, कहीं ना कहीं मैं ये कहूँगा कि उस तरीके की जान नज़र नहीं आई जो हम बाकी दिन देखते हैं। मतलब सिर्फ Natural Gas की ही मैं बात नहीं कर रहा, Gold, Silver, क्रूड, मतलब Copper, इन सभी कमोडिटीज़ में कोई बहुत हेल्दी ट्रेडिंग नज़र नहीं आई। बहुत ही स्टेबल तरीके से इनमें मूवमेंट्स रही थी, बहुत छोटी छोटे मूवमेंट्स रहे थे, नीचे आ रहा है ऊपर आ रहा है मार्केट, फिर यहाँ से मार्केट ने रिकवरी ली और इस तरीके से एग्जैक्ट 200 पे इसने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। और अभी हम देख रहे हैं कि जो करंट प्राइस है वो 200.30 का है। तो कौन से ऐसे लेवल्स हैं जो अभी हमें ध्यान रखने हैं और जो हमारे लिए आज इम्पोर्टेंट रहेंगे। आइए उससे पहले चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, देखते हैं कि क्या व्यू निकल के आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें मार्केट में ये ऊपर था और स्ट्रेंथ बनी, 231 ब्रेक नहीं किया इसने, वहाँ से लगातार करेक्शन देख रहे हैं हम इस तरीके से। ये आप देख रहे हैं कि एक ये जो ट्रेंड है इसका, जो नीचे की तरफ इसका झुकाव है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए समझने के लिए। ठीक है, और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। मार्केट में स्ट्रेंथ थी, कंटिन्यू रही, नीचे आया मार्केट, काफ़ी नीचे के लेवल्स, यहाँ थोड़ी सी स्ट्रेंथ बनने की कोशिश हुई थी, एक यहाँ ब्रेकआउट लेवल था वो वो नहीं ब्रेक किया, उससे ब्रेक करने से जस्ट नीचे मार्केट में करेक्शन कंटिन्यू रही। 200.30 का इसका करंट प्राइस है। दोस्तों यहाँ मैं आपको कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ मैंने कल बताया था आपको कि 200 के नीचे अगर क्लोजिंग देता है मार्केट तो इसमें आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छी सेलिंग हम देख सकते हैं। ना तो इसने नीचे क्लोजिंग दी, ना इसने उसके ऊपर क्लोजिंग दी, इसने एग्जैक्ट 200 पे क्लोजिंग दी। तो ये चीज़ देखिए, जो ट्रेंड अभी हम पीछे से चलता हुआ देख रहे हैं वही ट्रेंड अभी आगे कंटिन्यू रहने की संभावना है, जब तक इसमें कुछ स्ट्रेंथ हमें नज़र नहीं आती। एटलीस्ट इंट्राडे में इसमें स्ट्रेंथ बनने के लिए इसे आज 203.50 को ब्रेक करना होगा। यहाँ से सिर्फ तीन रुपये ऊपर है ये। तो जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता और इसके ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं करता, ब्रेक होना और सस्टेन करना दोनों ही चीज़ें ज़रूरी हैं। अगर दो सौ चार रुपये पचास पैसे से दो सौ तीन रुपये पचास पैसे के बीच में मार्केट थोड़ा सा रुक जाता है तो इसमें इंट्राडे में स्ट्रेंथ बन सकती है और फिर ये उम्मीद की जा सकती है कि इंट्राडे में थोड़े अपसाइड थोड़ा सा ऊपर आने का चांसेस है, पर वो भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। यहाँ से मार्केट अगर ऊपर आता है तो जो इसका नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस लेवल है वो बनेगा यहाँ पर 208.50। यहाँ से स्ट्रेंथ बनती है। इस प्राइस को ब्रेक करना फिर इसके लिए मुश्किल होगा। तो सेलिंग जो है वो 207 या 8 रुपये के आसपास तक कहीं पर फिर से आ सकती है। पर यहाँ मैं और आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो सेलिंग जोन है वो 203 रुपये के आसपास काफ़ी मेजर है। उसके ऊपर मार्केट का सस्टेन करना वाकई बहुत मुश्किल है। अगर इस सेलिंग जोन को ब्रेक करके मार्केट ऊपर आता है, सस्टेन करता है, तो चांसेस ऐसे बन सकते हैं कि थोड़ी सी स्ट्रेंथ मार्केट में आ सकती है। पर ओवरऑल Natural Gas में जिस तरीके के चार्ट पैटर्न्स बन चुके हैं उसको देखते हुए ये समझ में आ रहा है कि आने वाले टाइम में जब तक एटलीस्ट इस कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी होती है तब तक हम काफ़ी नीचे के लेवल्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो वो हो सकता है कि 180 तक के भी लेवल्स हमें देखने को मिल जाएं। अगर 200 के नीचे ये ज़रा भी सस्टेन कर जाए, जिसके चांसेस आज लग रहे हैं ऐसे कि 200 के नीचे मार्केट आ जाएगा, तो 180 के लेवल्स हम इसी करंट कॉन्ट्रैक्ट में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। व्यू कंप्लीटली डाउन है जब तक दो सौ आठ रुपये पचास पैसे के ऊपर मार्केट सस्टेन करने की कोशिश नहीं करता। इंट्राडे में सिर्फ ये एक ये पॉइंट है कि इसके ऊपर मार्केट थोड़ा सा फिर टाइम ले लेगा नीचे गिरने के लिए। ये कोई स्ट्रेंथ नहीं शो कर रहा है दो सौ तीन रुपये पचास पैसे, स्ट्रेंथ थोड़ी सी जो शो कर रहा है वो दो सौ आठ रुपये पचास पैसे शो कर रहा है। तो जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता तब तक आप पॉजिटिव ना होइए। देखिए, बाइंग बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं है और आज से ही मैं मैं ये चीज़ नहीं बोल रहा, 212 जिस दिन ब्रेक हुआ है, ये मार्केट की ओपनिंग ही मंडे को इतनी एक गैप डाउन ओपनिंग के साथ हुई थी, तो जैसे ही वो प्राइस टच किया इसने तब तब से ही मार्केट वापस करेक्टिव मोड में आ गया था।
डाउन मतलब डाउन साइड के लिए रेडी हो चुका था और अभी ये बिल्कुल एग्जैक्ट उसी प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा है जो इसमें मेजर ब्रेकडाउन लेवल है। पर वो इंट्राडे के लिए नहीं है, वो थोड़ा पोजिशनल है कि मार्केट में आने वाले कुछ दिनों में हम काफ़ी नीचे के प्राइसेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ प्राइसेस हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे भी। तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हूँ, मार्केट में डाउन साइड के चांसेस हैं। लेवल्स का आप ध्यान रखिए, दो सौ आठ रुपये पचास पैसे अगर ब्रेक हो जाता है, गलती से भी सेलिंग की पोजीशन ना लें, एटलीस्ट भले ही फिर मार्केट वापस नीचे जाता है पर सेलिंग की पोजीशन बिल्कुल आप अवॉइड कर दें। तो ये था मेरा Natural Gas पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।